दोस्तों, अगर आप एक एक्सेल यूजर हो तो इस वीडियो को ध्यान से देखना। यहाँ मेरे पास एम्प्लॉय आईडी है, नेम है, सैलरी, ये डेटा छोटा है, बड़ा भी हो सकता है, राइट। अब मुझे यहाँ एचआर ने कुछ कुछ लोगों की अपडेट सैलरी करके भेजी, अपडेट करना है, राइट। क्या करते हैं हम लोग, सभी लोग अपडेटेड सैलरी का एक कॉलम लेते हैं यहाँ पे, राइट। ऐसे करते हैं, यहाँ पे vlookup लगाते हैं नीचे में, equal to V lookup, lookup value ये हो गया मेरा, और मेरा यहाँ पे क्या है, अपडेटेड सैलरी ये है, इसको सेलेक्ट किया, एफ फोर प्रेस करके freeze column index number comma two, क्योंकि दूसरे कॉलम पे हमारा सैलरी है जीरो एग्जैक्ट मैच के लिए, इंटर। और अब आप क्या करते हो, ड्रैग करते हो, यही करते हो आप। उसके बाद आप क्या करते हो, यहाँ पे फिल्टर लगाते हो और इसको डिसलेक्ट करते हो एन ए को, एरर को, और आप सोचते हो आ गया। अब इसे कॉपी करते हो और यहाँ पे पेस्ट करते हो तो देखते हो आता कर लिया। यहाँ पे आओ, यहाँ पे इक्वल टू लिखो, टाइप करो और इसको सेलेक्ट करो, एंटर मारो और बस इसको ड्रैग कर दो। देखो सारी सैलरी यही वाली आ गई। अब इसको मैं कलर कर देता हूँ जिससे आप आइडेंटिफाई कर सको। टोटल कितने हैं, पाँच हैं, ठीक है। फिल्टर मैं हटाता हूँ, अब काउंट कर लो, टोटल फाइव है ये।